हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज हम लेकर आए हैं आपके बीच infertility. आखिर क्यों महिलाएं में जो होती है बांझपन की शिकार हो रही है। अभी के दौर में ज़्यादातर महिला इस चीज़ से जूझ रहे हैं, जिनको बच्चे ठीक से नहीं हो रहे हैं, जो कंसीविंग में प्रॉब्लम है, जो कि बच्चा कंसीव नहीं कर पाती है, कहते यूट्रस में कोई गड़बड़ी है। तो हम जानेंगे आखिर अभी जो बांझपन की शिकार हो रही है बहुत सारी लेडीज, बहुत सारी महिलाएं, क्या ऐसी वजह है, क्या ऐसी वजह है जो infertility बहुत ज़्यादा अभी के दौर में बढ़ते जा रहा है। तो हम जानते हैं infertility होने का क्या कारण है। तो पहला कारण है आपके खाने पीने में, यानी डाइटरी फैक्टर। जो आप खाना और पीना खा रहे हैं उसमें ज़्यादा आप स्पाइसी चीज़ ले रहे हैं, ऑयली चीज़ ले रहे हैं, गरिष्ठ चीज़ ले रहे हैं, फिजिकल वर्क बहुत कम कर रहे हैं, जिनकी इंडोमेट्रियम यानी आपकी जो बच्चेदानी है उसके अंदर किसी भी तरह का मांस की ग्रोथ हो गई है, चर्बी बढ़ गई है, जिस वजह से आपकी अंदर की जो मां जो यूटरस की साइज होती है बच्चेदानी की, उसके अंदर का साइज जो है घट जाती है, जो कि प्रॉपर प्रॉपर रूप से कंसीविंग नहीं होने देती है, बार बार मिसकैरेज होने का चांसेज रहती है। अगला कंडीशन हो सकती है आप ज़्यादा मात्रा में मतलब हैवी डाइट कर रहे हैं। और अगला कंडीशन एक हो सकता है स्पाइसी चीज़, ऑयली चीज़ और स्मोकिंग। यदि आप सिगरेट कोई भी ऐसे खा रहे हैं, कोई नशे नशे का सेवन कर रहे हैं। कुछ ऐसे महिलाएं हैं जो बार बार यदि ओसीपी का इस्तेमाल कर रही है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स, यानी आप बच्चे निरोधक गोली जो खाते हैं वो क्या करती है, आपकी यूट्रस में जो हार्मोन बन रही है ओवरी से जो निकल रही है वो हार्मोन को डिसबैलेंस कर देती है, जिस वजह से आपको कॉन्सीविंग में प्रॉब्लम होती है, आप बांझपन का शिकार हो जाते हैं। दूसरा कंडीशन हो सकती है, हो सकता है आपकी यूट्रस के अंदर किसी तरह का ट्यूमर बन जाए, किसी तरह की कैंसर बन जाए। अगला कंडीशन एक और प्रमुख माना जाता है और अभी के दौर में बहुत ज़्यादा, जो लड़कियां ज़्यादा मात्रा में, एक्सेस मात्रा में स्पाइसी चीज़ और चाय चाय और कॉफ़ी का सेवन करते हैं, उस वजह से क्या होती है, वो ज़्यादातर लिकोरियल डिस्चार्ज का शिकार हो जाती है, जिनमें धात की शिकायत, श्वेत पानी का निकलना, ये ज़्यादा कंडीशन जब आती है तो आपको कॉन्सीव होने में बहुत दिक्कत करती है। अगला कंडीशन हो सकती है एसटीडी यानी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज। यदि कुछ ऐसे महिलाएं जो गोनेरियल हैं, जिनकी एसटीडीज जो सफ़र कर रहे हैं, उसको ये ज़्यादा देखने को मिलता है। इस तरह की परेशानी यानी कंसीव करने में बहुत दिक्कत होती है। अब आएगा इस तरह की पेशेंट तो आपको क्या दिक्कत बताएगा, क्या लक्षण लेके बताएगा, क्या ऐसी दिक्कतें दिखाएगी आपको, चलिए जानते हैं। पहली बात है, इस तरह की जब लेडीज आएगी तो उनका मेंस में गड़बड़ी, मेंस्ट्रुअल साइकिल प्रॉपर रूप से नहीं होगा, या तो बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होगी या फिर बहुत कम होगी या फिर रुक रुक करके होगी, यानी इरेगुलर ब्लीडिंग होगी। उनको नाभि के नीचे हमेशा पेट में भारीपन और दर्द होते रहता है, इंटरकोर्स के दौरान बहुत तेज़ दर्द होती है, हो सकता है कभी कभी ब्लीडिंग होने के चांसेस रहता है।
मन चिड़चिड़ा लगता है, मन एकदम सुस्त टाइप का लगता है, नोजिया वोमिटिंग लगता है, सर में दर्द बना रहता है। ये कुछ समस्या लेके आएगी, आपको पैर में झुनझुने टाइप का, क्रैम्पिंग टाइप का दिखाएगा, ये कुछ लक्षण दिखाएगी। आप समझ सकते हैं उनको इरेगुलर ब्लीडिंग हो रही है तो हो सकता है ये कहीं ना कहीं इस चीज़ का शिकार हो गए हैं। तो हम बात करेंगे ऐसी कौन सी बेस्ट दवा हम लेंगे जो आप बांझपन या कंसीविंग प्रॉब्लम हो रही है, infertility से जूझ रहे हैं, उस चीज़ को आप बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। तो चलिए हम जानते हैं। इसी तरह के नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल बने रहें। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि इसी तरह का नए नए जानकारी हम आपके लिए लेकर आते हैं, हर तरह की जानकारी आपको मिल सके। अब हम बात करेंगे ऐसी कौन सी बेस्ट दवा है जो आपकी नई ज़िंदगी दिला सकती है, यानी आप बांझपन के शिकार हैं, यदि आप में infertility की बीमारी हो गई है, आप ज़्यादा कंसीव नहीं कर रहे हैं, यदि मेंस इरेगुलर हो रही है या फिर ज़्यादा मात्रा में, बहुत ज़्यादा मात्रा में धात गिर रही है, श्वेत प्रदर आने लिकोरियल डिस्चार्ज जिनको हो रही है, ये सारी समस्या को दूर करने के लिए दवाई दिया जाता है। यदि आपको यूट्रस में किसी भी तरह गड़बड़ी हो गई या यूट्रस के अंदर कोई तरह कमजोरी हो गई है, यूट्रस का आपका टोनअपसिटी घट गई है, टोनिसिटी बढ़ाने के लिए, मेंस रेगुलर करने के लिए, आपकी धात की शिकायत हो गई, उसके साथ अधिक कमर में दर्द होगी, तो ये दवा आपके लिए बहुत ही बेस्ट है। तो चलिए हम जानते हैं ऐसी कौन सी दवा है। इसके लिए हम लोग चलाते हैं एलेट्रिस फेरिनोसा। एलेट्रिस फेरिनोसा का ज़्यादातर चलता है लो पोटेंसी में आनी मदर टिंचर। यदि मदर टिंचर ज़्यादा लंबे समय से जूझ रहे हैं धात की शिकायत या फिर यूट्रस में कमजोरी की वजह से, तो आप 20 बूंद करके 3 बार गुनगुना पानी के साथ लीजिएगा। यदि छोटे बच्चे हैं जो 8 साल 10 साल से हैं, 12 साल के हैं, उनको 10 बूंद करके 3 बार आधा कप पानी दीजिएगा, किसी भी तरह समस्या से ठीक कर सकते हैं। चलिए नए वीडियो देखने के लिए मेरे से बने रहें। धन्यवाद।